हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे rcc के अंदर Conduit पाइप, फैन बॉक्स और कंसील्ड लाइट के लिए कैसे इंस्टॉल किया जाता है या rcc के अंदर उन्हें कैसे लगाया जाता है। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये फैन बॉक्स है। हमने पहले इसको क्या किया है, इंची टेप या फीता की सहायता से इसे नाप लेकर के फिक्स इसे स्थापित कर दिया है। स्थापित करने के बाद में हमने इसे तार से बांध के इसे एक जगह पे फिक्स कर दिया है। अभी आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये नीचे की तरफ जो लाइनें जा रही हैं ये लाइट के लिए है, जो बल्ब होते हैं या जो भी लाइट पॉइंट्स होता है उसके लिए यहाँ से लाइट जा रही है। उसके बाद में ये कंसील्ड लाइट के लिए है और इसी इस कंसील्ड लाइट के अंदर जो मेन सप्लाई आएगी वो फैन बॉक्स में होकर के यहाँ तक पहुँचेगी। ये फैन बॉक्स है, इस फैन बॉक्स से ये सामने वाली कंसील्ड लाइट है, यहाँ पे भी सप्लाई जाएगी और यहाँ से जो लाइटिंग के पॉइंट्स हैं वो भी यहाँ से इधर से चली जाएगी। उसके बाद में फैन बॉक्स से फैन बॉक्स कनेक्ट रहते हैं और यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे सारी की सारी जो कंड्यूट पाइप्स हैं वो एक जगह पे निकली हुई है। तो यहाँ पे एक डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड बनाया जाएगा जिसकी सहायता से पूरे मकान की लाइटें जो हैं वो एक जगह से ही कंट्रोल किया जा सकता है। और अभी यहाँ पे अभी आप ये देख रहे हैं ये एक कंसील्ड लाइट है। इस कंसील्ड लाइट के नीचे हमने कुछ पेपर्स लगाए हुए हैं। पेपर इसलिए लगाए गए हैं दोस्तों ताकि नीचे से जो rcc का मलबा है वो इसमें आकर के जमा नहीं हो। और इसके सामने जो कंड्यूट पाइप्स है इसको हम टेप की सहायता से चिपका देते हैं ताकि कंड्यूट पाइप के अंदर कोई मटेरियल्स है, जो मसाला है हम rcc के अंदर डालेंगे वो जो मसाला वो इस कंसील्ड पाइप के अंदर नहीं आए और ये सारी की सारी पाइप्स बंद ही रहे। तो अभी आप देख रहे होंगे हमने यहाँ के जो rcc है इसके अंदर कंड्यूट पाइप्स पूरे डाल दिए हैं। डाल दे डालने के बाद में हमने उन्हें सारे के सारे conduit pipe, fan box, concealed light सबको एक जगह पे फिक्स कर दिया है ताकि अगर हम इस पे rcc का जो मटेरियल्स हैं जैसे बजरी, सीमेंट, जो मसाला हम इसमें डालेंगे तब हमारे जो लाइट के पॉइंट्स हैं या पाइप हैं वो अपने स्थान से दूसरे स्थान पर इधर उधर ना हो। इन सबसे बचने के लिए हम कंड्यूट पाइप्स को एक rcc के जो तार आते हैं उनसे हम इसको बांध देते हैं ताकि जो हमारे फैन बॉक्स हैं, कंसील्ड लाइट है और पाइप्स हैं वो अपने स्थान पे ही रहें जहां हमने उन्हें स्थापित किया है। तो अभी आप यहां देख रहे होंगे हमने ये सारी की सारी कंसील्ड पाइप जो है कंसील्ड लाइट के लिए, फैन बॉक्स के लिए सारे के सारे पॉइंट्स दे करके हमें सब सभी पॉइंट्स को कनेक्ट कर दिया है डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से।
तो जो भी मेन सप्लाई है, जहाँ से मेन सप्लाई आने वाली है वो यहाँ से जाएगी। ये डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड के लिए हमने यहाँ पे सारे पाइप्स को हैं वो नीचे दिया हुआ है, ताकि जो हमारी जो मेन सप्लाई है वो जगह जगह जा सके, अलग अलग रूम में जा सके, बेड रूम में जा सके, रसोई में जा सके, ऐसे अलग अलग रूम में जा सके। अभी आप देखेंगे ये जो पाइप है इसको हमने आगे से बिल्कुल टेप करके पैक किया हुआ है ताकि इसके अंदर मसाला कोई भी अंदर जाए नहीं। और इसे हम ऐसे के ऐसे, जैसे ये कंसील्ड लाइट है इसके अंदर फिर ऐसे इसमें डाल देते हैं, ताकि जो हमारी कंसील्ड लाइट है या जो भी Conduit पाइप है उसके अंदर कोई भी मटेरियल्स जो है वो जमा नहीं हो। अगर जमा हो जाएगा दोस्तों, इस प्रकार से हम इस पाइप को बांध देते हैं rcc के, ताकि जो हमारा Conduit पाइप है वो हमारे उस rcc पे ही फिक्स रहे। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में conduit pipe, concealed light, fan box, इन सभी के बारे में आपको इस वीडियो के बारे में जानकारी दी है। और ध्यान रहे दोस्तों, कोई भी फैन बॉक्स है या कंसील्ड लाइट है या और भी कोई पॉइंट्स हम उसके लाइट के लिए दे रहे हैं, इससे हम rcc के पाइप्स को बांध देते हैं। उन सभी कंसील्ड लाइट या फैन बॉक्स हैं उन सभी के नीचे एक पेपर ये या गत्था जो होता है कागज़ का, उसको लगा देते हैं ताकि उसके अंदर नीचे से मलबा नहीं जमा हो। तो अभी आप देख रहे होंगे हमने ये कंसील्ड लाइट लगाया, वो पाइप डालने के बाद में अब हमने इस पे मटेरियल डालना शुरू कर दिया है। ध्यान रहे कोई भी जो भी लेबर है वो इस पाइप पर पैर नहीं रखे, अगर पैर रख देगी तो पाइप हमारे क्या होंगे, टूट जाएंगे। टूटने पर क्या होगी, जो हमारी कंसील्ड लाइट है या जो भी लाइट हम हमने यहाँ पे लगाई है वो लाइट बाद में इसमें वायरिंग नहीं डल पाएगी। इसलिए सभी वो पाइप्स को सुरक्षित रखें। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें एवं अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी सीख सके। धन्यवाद दोस्तों, thank you.